तो दिल्ली विधान सभा सत्र की शुरुवात में भी भारी हंगामा हुआ विपक्षी बीजेपी विधायकों ने सीम के स्तिफ़े की मांग उठाई है उपराजेपाल की अभी भाष्रुन से पहले सदन में हंगामा हुगया तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं दिल्ली विधान सभा में जहां विपक्षी बीजेपी विधायकों ने मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल की स्तिफ़े की मांग की है ये तस्वीरे भी सामने आ चुकी हैं उनका साफतोर पर ये कहना है कि मुख्य मंत्री को स्तिफ़ा दे देना चाहिए क्योंकि हर मंत्री तो ब्रस्टा चार में संदलिप्त है उपराजेपाल की अभी भाष्रुन से पहले ही सदन में हंगामा हो गया इससे पहले एक वो तस्वीर हम ने दिखाई थी डॉक्टर हर्श वर्दन मेट्रो स्टेशन पर जब परचे बाट रहे थे तो उसमें भी यही मांग की गई थी कि मुख्य मंत्री को स्तिफ़ा दे देना चाहिए और अब ये दिल्ली विधान सभा के अंदर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जो इस वक्त हंगामे की भेट चड़ चुकी है यानि की उपर राज्यपाल की अविभार्षोन से पहले ही सदन में हंगामा सभी बीजेपी के विधायक सदन से मार्शल आउट किये गए बड़ी अपडेट है ये इस वक्त की एक तरफ लोकसभा और राज्यसभा में भी हंगामा दोनों सदनों की कारवाई आपने देखा कैसे हंगामे की भेट चड़ी है और अब ये दिल्ली विधान सभा की तस्मीरे हम आपको दिखा रहे हैं जहां विपक्षी बीजेपी विधायकों ने मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल से स्तीफ़े की मांग की है आपको बता दे सतिंद्र जैन और मनी सिसोधिया के जेल जाने के बाद लगातार आम आत्मी पार्टी पर हमलावर है बीजेपी ब्रस्टाचार के जो आरूप लगे हैं उसी को लेकर कहा जा रहा है कि अब नेतिकता के नाते ही मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को इस्त लोगे शवोरियन घलड है के अनुन आप उन यस